हेलो दोस्तों नमस्कार खुस्बू ब्लॉक्स में आप सब का श्वागत है आज मैं अपने घर के शफाई कर लेती हूँ यह आप देख सकते हैं गर्मी हो या सर्दी हमारे बेट पे एक ब्लैंकेट हमेशा रहता है तो मैं ब्लैंकेट को इस तरह फोल्ड करूंगी ताकि वो पिलो के आकार में इसको दे देती हूं इसको अंदर ऐसे डाल देते हूं और ये पीलो के जैसा बन जाता है तो बच्चे चाहें जैसे इसको खेले यह नहीं विगड़ता है इस तरह करने के बाद मैं अपने बेट की शफाई कर लेती हूं सफाई करना बहुत ज़रूरी होत तो रोज हम नहीं करते हैं हब्ते दस दिन में एक बार जरूर शफाई कर लेते हैं इस तरह में कोने-कोने से शाफ कर लेती हूं यह हमारे शिलाई का बॉक्स है इसमें रिल सुई धागा बटन वगएरा शब रहता है और इस तरह मैं इसको सब साफ कर लेती हूं अच्छे से कोने-कोने से मैं ऐसे सफाई कर लिए हूं अब मैं अपने आलमारी को भी ऐसे इस तरह क्लीन कर लेती हूं और इस तरह आलमारी क्लीन कर लेती हूं बच्चे हमारे आपस में एक दूसरे से शवाल पूछ रहे हैं यह आप सुन सकते हो उनको कि इस तरह मैं अलमारी को क्लीन करने के बाद मैं अपने ये जो कपाट है मैं उसको भी क्लीन कर लेती हूं क्योंकि उसके उपर धूल मिट्टी बगरा सब जमा हुआ है और इस तरह मैं कपाट को भी सफाई कर लेती हूं समान एक साइड करके इस तरह शफाई कर लेती हूं अपने कपाट की भी कपाट की सफाई करने के बाद मैं अब कपड़े को धूल लेती हूं मसीन हमने लगा दी हूं और इसमें सारे कपड़े डाल दूंगी हमारा ये जब त तब तक मैं घर का और सारा काम कर लेती हूं इसके शाथ में और पार्सल आला भी आ गया है वालेंटाइन डेके दिन हस्बेंड ने हमारे लिए एक सर्प्राइज प्लाइन किया था और मैं वह अपना गेफ्ट ले लेती हूं ले लेते हूं इस तरह यह पार्शलाल आ गया है और अब मैं देखते हूं अब मैं ले ले का? मünne बिला और一樣 औरी फुर्णञ युिरा हु और दया सभी औरी वाओ करा नहीं जा बमा कपड़ा मेरा दूल के रेडियो हो गया है मैं उसको भी सुपा लेते हूं मेरी तरफ ऐसे धूपाती है तो कपड़ा सुपने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है लगबग लगबग सब काम मैंने कर चुकी हूं मेरा कंप्लेट हो गया है यह देखिए अब जो टाइम मिला है मैं उसमें सिलाई कर लेती हूं मैं साथ में सिलाई भी करके हूं और मेरा ब्लाव जे कलका आधा बना हुआ था तो आधा ही वाके था त इस तरह से मैं इसमें डोरी लगा लूँगे अब ब्लावज बनके एकदम रेडी हो जाएगा मैं आपको दिखाती हूं इसमें एक दो सिंपल ती डिजाइन डाली हो जो बहुत अच्छा लूप इसका आया है यह देखिए डोरी लगके कंप्लेट हो गया है और यह आप दे जाएं और यह हमने डबल काटोरी का बनाई हो और इसकी जो काटोरी हो भी पर्फेक्ट तरीके से हैं यह देखिए अब हमारा ब्लावज बनके कंप्लेट हो गया है आप इसको देख सकते हैं यहीं पर व्लॉक समाते होते हैं पर डाचाड बाच नवगके से माता करण से फिरेक्ट कर देख से नवीसदेट देखिए धिक कर लिए और अब मुझे भूख लग गई है दोस्तों तो मैं जा रही हो खाना खाने के लिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए नमस्कार्ण दोस्तों